हाउसवाइफ का सपना होता है कि उसका किचन सबसे बेस्ट दिखे, सफाई के साथ साथ सेटल भी हो, लेकिन ऐसा हो कहाँ पाता है। तो आपको ये मुश्किल से मैं बाहर निकाल देती हूँ। आपको अपने किचन का इंटीरियर कैसे मैनेज करना है, आइए जानते हैं।
आप कैसे अपने घर के किचन को खूबसूरत बना सकते हैं, यूनिक बना सकते हैं और साथ ही साथ एक हेल्दी तरह से उसे आप रख सकते हैं, ये मैं आपको बता रही हूँ। और यहाँ पर हम आप पहुँचे हैं अनीता जी के किचन में। यहाँ पर आप देख सकते हैं कि अलग-अलग चीज़ें आपको अलग-अलग प्लांट्स यहाँ पर दिखेंगे जो कि किचन को किचन ही नहीं बल्कि बना देते हैं किचन गार्डन। क्या कुछ इसमें खासियत है, ये अनीता जी से बात करती हूँ। Anita ji, welcome to India News.
Thank you.
यहाँ पर मैं देख रही हूँ कि बहुत अलग-अलग तरह के प्लांट्स हैं और किचन में यूजुअली हम इस तरह से गार्डन या किचन गार्डन देखते नहीं हैं। किस तरह से आपने बनाया है, किस तरह से इसको आपने डेकोर किया है, बताइए।
या मैं ज़्यादातर टेरेस पर अ, सब ग्रो करती हूँ जो भी किचन की एंड ऑर्गेनिक फूड मेरा अ, कोशिश रहती है कि घर में organic food home grown food दूँ।
हम्म।
उसमें से मैं कुछ छोटे पॉट्स बना लेती हूँ जो कि हमारे किचन में इजीली एक्सेसिबल होते हैं।
जी। हम्म।
तो हमने जैसे होता है कि कुछ अ, आटा गूंदने लगे, झट से पालक ली, अजवाइन के पत्ते हैं यहाँ देखिए, अजवाइन के पत्ते लिए, थोड़ा सा पुदीना धनिया लिया और हाथ के हाथ आटा हो गया।
हम्म। हम्म।
ऐसे यहाँ पर मेथी भी है, ये मेथी है, इसमें गार्लिक है और अनियन है, फ्रेश अनियन लगाए हैं।
हम्म। जी।
मैं वीट ग्रास भी लगाती हूँ जिसका मॉर्निंग में जूस हम निकाल कर देते हैं।
हम्म। हम्म।
और उसके साथ साथ जो हमारा हम उसको स्मूदी में जो यूज़ करते हैं, इन्हीं में से हर्ब्स में से बेसिल है, मिंट है, ऑरिगेनो है, पार्सले है, कोरिएंडर है, ये सब कुछ यूज़ करती हूँ और उसी को मैं फिर से रिसाइकिल करती हूँ, इनको कंपोस्ट बना के इन्हीं में फीड करती हूँ।
हम्म। बिल्कुल, और आप देख सकते हैं कि किचन के एक छोटे से हिस्से में, एक छोटे से कॉर्नर में यहाँ पर पूरा एक किचन गार्डन इस तरह से बनाया गया है और छोटे-छोटे पॉट्स हैं, क्योंकि जाहिर है किचन में जगह की भी दिक्कत रहती है, इसलिए जो पॉट्स रखे गए हैं वो छोटे-छोटे रखे गए हैं।
यस।
और साथ ही में जी।
फिर इनको मैं बाहर धूप भी देती हूँ, हवा पानी यहाँ से हवा तो आती रहती है, लेकिन थोड़ा सा मैं चेंज करती रहती हूँ पॉट्स, दो दो तीन तीन बनाती हूँ so that I can exchange, वापस इसमें बाहर देती हूँ, कुछ अंदर लाती हूँ।
बिल्कुल, तो किचन को बहुत ज़रूरी है कि आप उसको एक नया लुक दें और इस तरह से जब तमाम प्लांट्स रहेंगे तो कहीं ना कहीं वो फ्रेश एयर भी आपके किचन में देंगे और आपको बहुत नेचुरल, आपको बिल्कुल घर के ही किचन से, घर के ही किचन गार्डन से निकले आपको हर्ब्स यहाँ पर मिल जाएंगे और वो आप आसानी से कर, खाना बनाते वक्त आप यूज़ कर सकते हैं। उसके लिए आप अगर ये सोच रहे हैं कि किचन में बहुत ज़्यादा जगह घेरने वाले ये प्लांट्स हैं तो ऐसा बिल्कुल नहीं है। आप इस तरह से छोटे-छोटे पॉट्स आप बना के किसी भी कॉर्नर में रख सकते हैं। जैसे ये जो स्पेस अभी आप देख रहे हैं, यहाँ पर ये तमाम प्लांट्स आप रख सकते हैं या फिर अपनी ज़रूरत के हिसाब से आप इनको कहीं और भी शिफ्ट कर सकते हैं। खास बात यह है कि ये आपके किचन को एक ग्रीनरी लुक देते हैं और साथ ही साथ आपको एक हेल्दी कहें कि हेल्दी फूड भी आपको ये देते हैं। किसी किसी तरह से अगर आप चाहें तो आ, तमाम जो बाकी का पोर्शन है किचन का, अगर आपके किचन में थोड़ा सा स्पेस है तो आप इस जगह पर या फिर कुछ और कॉर्नर्स जो हैं वहाँ पर आप यूटिलाइज़ कर सकते हैं। बिल्कुल, तो यहाँ पर आप ऊपर भी रख सकते हैं या फिर और जो आपके कॉर्नर्स हैं किचन के आप उनको रख सकते हैं।
जी।
अगर आपके पास बहुत ज़्यादा स्पेस नहीं भी है तो भी आप एक छोटे से कॉर्नर में इस तरह से किचन गार्डन बनाइए और अपने किचन को एक बहुत नायाब, यूनिक और एक हेल्दी लुक आप अपने किचन को दे सकते हैं।